जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। न्यूज क्लिक पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे।
न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, बोल के लब आजाद है तेरे, मैं AbhisarSharma और एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि न्यूज क्लिक की सदस्यता ग्रहण करके आप हमारे हाथ मजबूत कर रहे हैं ताकि इसी तरह से हम स्वतंत्र पत्रकारिता आपके सामने कर सकें। और आज दो मुद्दे हैं आपके सामने। यूपी सरकार ने एक फरमान जारी किया है। हाल के UttarPradesh पंचायत चुनावों में उनका कहना है सिर्फ तीन शिक्षकों की मौत हुई, जबकि खुद अदालत कह रही है कि 135 शिक्षकों को मुआवजा दो। क्या आपने इतनी बेदिल, इतनी बेरहम सरकार देखी है? यह होगा पहला मुद्दा। दूसरा मुद्दा, ArvindKejriwal को नीचा दिखाने के लिए विदेश मंत्रालय ने कूटनीति के मायने बदल दिए हैं, क्योंकि ArvindKejriwal ने यह दावा किया कि सिंगापुर से आने वाला एक वायरस भारत के बच्चों पर असर डाल सकता है, जो मेरे हिसाब से गलत बयान था। मगर अपने विरोधियों को टारगेट करने के लिए मोदी सरकार कूटनीति का इस्तेमाल कर रही है, इसकी हम चर्चा करेंगे। मगर सबसे पहले मैं शुरुआत करना चाहूंगा UttarPradesh में जो हो रहा है। दोस्तों, UttarPradesh में हाल में पंचायत चुनाव हुए थे और आप जानते हैं उनमें कई शिक्षकों ने भाग लिए थे। मैं आपको एक खबर दिखाना चाहता हूं, आपकी स्क्रीन पर एक खबर है। यह शिक्षक बीमार था, वो गिड़गिड़ाता रहा कि मुझे मत भेजिए, मत भेजिए। उसको धमकाया गया, कहा कि अगर तुम नहीं गए तो हम तुम्हें नौकरी से निकाल देंगे। यह शिक्षक गया और उसके बाद उसकी मौत हो गई। ऐसी ढेरों मिसालें थी दोस्तों। मगर अब UttarPradesh सरकार यह कह रही है कि सिर्फ तीन शिक्षक मारे गए हैं। दोस्तों, मुझे UttarPradesh शिक्षक संघ ने यह पूरी लिस्ट भेजी है। इस लिस्ट के मुताबिक कम से कम एक हजार शिक्षक मारे गए हैं। कहां एक हजार और कहां तीन? क्योंकि सरकार क्या कह रही है मैं आपको बताता हूं। सरकार यह कह रही है कि कोरोना की वजह से, पंचायत चुनावों की वजह से उसी की मृत्यु को मान्य होगा जो घर से निकला हो और घर वापस, यानी कि इस दौरान उसे अगर कोरोना हुआ है तो उसकी मृत्यु है, और उस हिसाब से सिर्फ तीन आंकड़े। मगर जो अभी अभी मैंने आपको दास्तान बताई, एक आदमी जो पहले से बीमार था वो कह रहा था कि मुझे नहीं जाना है, और आप जानते हैं ऐसी ढेरों मिसालें हैं। मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं UttarPradesh सरकार का जो बेरहमी भरा फरमान है आपके स्क्रीन पर दोस्तों। इस अवधि में किसी भी कारण से हुई मृत्यु की दशा में अनुग्रह राशि अनुमन्य है।
जिसका निर्धारण राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा किया जाता है। राज्य निर्वाचन आयोग की उपरोक्त गाइडलाइन के अनुसार जिला अधिकारियों द्वारा राज्य निर्वाचन आयोग को अभी तक तीन शिक्षकों की मृत्यु की प्रमाणित सूचना प्रेषित की गई है। सिर्फ तीन शिक्षक, सिर्फ तीन शिक्षकों को मुआवजा मिलेगा दोस्तों। और आपकी स्क्रीन पर यह देखिए, टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर है। यह खबर है 28 अप्रैल की, death of 135 teachers on UP poll duty, high court sends notice to election commission. खुद अदालत कह रहा है कि 135 शिक्षकों की जो मौत हुई है उस पर उन्होंने चुनाव आयोग को नोटिस भेजा है। और बात यहां नहीं रुकती, मैं आपको दो और चीजें दिखाना चाहता हूं आपके स्क्रीन पर दोस्तों। मृत कर्मचारी के परिवार को क्यों ना मिले एक करोड़ रुपए, यह हाईकोर्ट ने पूछा है। पहली खबर प्रयागराज की खबर है दोस्तों। और दूसरी खबर देखिए, संदिग्ध संक्रमित की मौत को भी कोरोना से मौत में गिने UttarPradesh सरकार। ये लोग अपनी अदालतों की बात नहीं मान रहे हैं दोस्तों, अदालतों की बात नहीं मान रहे हो तुम। और दोस्तों आप जानते हैं सबसे दुख की बात क्या है कि जब UttarPradesh सरकार कोरोना से लड़ाई लड़ रही थी तो इन्हीं अध्यापकों ने अपनी जेब काट के पैसे जो हैं वो दान दिए थे। आपके सामने ये खबर जो अब आपके स्क्रीन पर आने वाली है, ये देखिए, यहां देखिए, तस्वीर देखिए। UttarPradesh में कोविड केयर फंड की स्थापना बेसिक शिक्षकों और शिक्षा अधिकारियों ने छिहत्तर करोड़ का पहला योगदान दिया। इन्हीं शिक्षकों ने योगी सरकार को छिहत्तर करोड़ का योगदान दिया था और इनकी जेब से अब उन शिक्षकों के लिए पैसे नहीं निकल रहे हैं। ये शिक्षक हमारे गरीब हैं, फिर भी इन्होंने अपनी जेब काट के दान दिया, चाहे पांच रुपए दस रुपए जितने का भी दान दिया हो, मगर कुल दान जो है छिहत्तर करोड़ का दिया गया और सिर्फ इन्होंने दान नहीं दिया। दूसरी खबर देखिए दोस्तों, यहां पर कोरोना वायरस UttarPradesh परिवहन निगम ने मुख्यमंत्री राहत कोष में दो दशमलव चार सात करोड़ का अंशदान दिया। और फिर यह खबर देखिए, corona virus in UP UttarPradesh police ने सीएम कोविड फंड में दिए बीस करोड़। हमारी पुलिस पैसे दे रही है, हमारे शिक्षक पैसे दे रहे हैं, हमारे परिवहन विभाग के कर्मचारी पैसे दे रहे हैं, और UttarPradesh सरकार क्या कह रही है? वो ये कह रही है कि सिर्फ तीन शिक्षक मारे गए। मैं आपको बताना चाहता हूं कि शिक्षक संघ के जो एक अध्यक्ष हैं TribhuvanSingh, उनसे मेरी बात हुई। उन्होंने इस सरकार की कड़ी आलोचना की है। क्या कहा है आप खुद सुनिए।
UttarPradesh सरकार को जारी किए गए हैं। मैं चाहता हूं कि UttarPradesh सरकार एक कमेटी बनाए, कमेटी में पूर्व आईएएस और संबंधित लोगों को रखे और निष्पक्ष तरीके से जांच कराई जाए, दूध का दूध और पानी का पानी हो।
मृतक जो लोग, जिन लोगों ने अपनी जान गंवाई है, आज उनके परिवार भूखों मर रहे हैं। बहुत से ऐसे अभिभावक थे जिनके घर में वही व्यक्ति कमाने वाला था। तो ये UttarPradesh सरकार द्वारा बहुत ही गलत निर्णय लिया गया है। मैं इसकी घोर निंदा करता हूँ और मैं ये आपके टीवी चैनल के माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि इनके परिवारों को कम से कम 50 लाख रुपए और नौकरी दी जाए।
मैं आपको यह भी बताना चाहता हूँ दोस्तों कि TribhuvanSingh के जरिए ही मेरी बात ऐसे परिवारों से हुई जिनके परिवार में वो एकमात्र व्यक्ति था जो शिक्षक होके पैसे कमा रहा था। आज उनका भविष्य अधर में है। मैं आपको एक पति की आवाज सुनाना चाहता हूँ, मगर मैं पहले स्पष्ट कर दूँ कि इनका ये जो साउंड बाइट है, इनका जो ये बयान है, मुझे TribhuvanSingh के जरिए हासिल हुआ है, क्योंकि मैं खुद वहाँ नहीं गया, क्योंकि ये मामला बहुत दूर का है, UttarPradesh के किसी दूर दराज के इलाके का है। वो खुद क्या कह रहे हैं आप सुनिए।
मैं रमाशंकर, पत्नी सुनीता देवी, उनकी चुनाव ड्यूटी में 25 तारीख को ड्यूटी लगी थी और उनकी जो है ड्यूटी के दौरान मृत्यु हो गई और सरकार जो है केवल तीन लोगों की मृत्यु का स्वीकार कर रही है। और बताओ, हमारे घर को पूरा बर्बाद हो गया, हमारा एक बच्चा है, हमारा सब लुट गया और सरकार इतना कुछ मतलब ध्यान नहीं दे रही है कि ये परिवार इनका कैसे क्या होगा। और सरकार केवल तीन लोगों को बता रही है कि जो है मतलब तीन लोगों को बताया जा रहा है कि सरकारी उसमें हताहत हुए हैं।
TribhuvanSingh ने ही हमें प्रदीप कटारा के परिवार का ये मार्मिक चित्र भेजा है, ये मार्मिक वीडियो भेजा है। क्या योगी सरकार के पास इस परिवार की अपील का कोई जवाब है?
मेरी चार बेटियाँ हैं, इनका भविष्य कैसा होगा ये सरकार मुझे बताए और हमारी कुछ ना कुछ आर्थिक मदद करे।
माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन है कि हमारी कुछ मदद करें।
हम राम भजन के छोटे भाई अरुण कुमार बोल रहे हैं, जिनका पंचायत चुनाव में ड्यूटी लगा था। ड्यूटी के दौरान कोरोना पॉजिटिव हुए थे। उसके दौरान प्राइवेट हॉस्पिटल में दवा कराते हुए वो एक्सपायर कर गए। जिसे प्रदेश सरकार से आर्थिक सहायता और एक नौकरी की मांग की गई थी, जो कि प्रदेश सरकार केवल तीन ही लोगों को दे रही है, सरासर गलत है। और बाकी परिवार के लोग सभी लोग रोड पे आ जाएँगे अगर आर्थिक सहायता और एक नौकरी नहीं मिली तो। जब आर्थिक अतः प्रदेश सरकार से अनुरोध है कि इसको देने की कृपा करें।
अब मैं आपको दिखाना चाहता हूँ जो पूरी इन्होंने सूची तैयार की है दोस्तों आपके स्क्रीन पर। राष्ट्रीय शैक्षिक महासंघ UttarPradesh क्या कह रहे हैं आपकी स्क्रीन पर? विषय, UttarPradesh में संपन्न हुए त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव में मतदान, मतगणना प्रशिक्षण ड्यूटी के दौरान COVID19 से संक्रमित होकर दिवंगत हुए शिक्षकों और इन तमाम लोगों को के प्रकाशन के संदर्भ में। और आप देख सकते हैं पूरी एक लिस्ट है, मसलन प्रयागराज में पूरी एक लंबी चौड़ी लिस्ट है, रता रायकवाड़, मुरारी लाल, अभिषेक श्रीवास्तव, प्रेम शंकर मिश्र। उसके बाद आगे जाइए कौशांबी में रामबाबू मिश्र, अजीत कुमार श्रीवास्तव, किरण पटेल। आगे देखिए फतेहपुर में पल्लवी सचान, रामकुमार वर्मा, रमाकांति, शिवकरण, पूरी एक लिस्ट दी है। ये तमाम लोग दिवंगत हैं, इस वक्त जिंदा नहीं हैं, और ये लोग इस बात की मांग कर रहे हैं कि इन्हें मुआवजा दिया जाए। मगर योगी सरकार इस कदर की बेदुली आखिर क्यों दिखा रही है, मेरा आपसे सवाल। और योगी सरकार क्या कर रही है? योगी सरकार अपने पालतू मीडिया के जरिए अपनी छवि को चमका रही है। आपके सामने दैनिक जागरण की एक खबर, ये देखिए, UttarPradesh में आपदा के समय युद्ध में टीम लीडर बनकर उभरे सीएम YogiAdityanath, 11 मंडलों में सैंतीस सैंतालीस जिलों को मथा। काश ये काम आप पहले कर चुके होते, काश आपने UttarPradesh के शिक्षकों के बारे में सोचा होता तो ये जो 1000 मौतें हुई होती ना, ना हुई होती। आप तो अदालतों की नहीं सुन रहे हैं, चलिए आप 1000 ना माने, आप 1600 ना माने, कम से कम 135 तो मान लें, मगर आप सिर्फ 3 मौतों को मान रहे हैं। इससे ज्यादा शर्मनाक बात दोस्तों कुछ नहीं हो सकती, क्योंकि हर जगह अपनी छवि को बचाना, और अपनी छवि को बचाने के लिए दोस्तों ये लोग अंतर्राष्ट्रीय तौर पर अपने विपक्ष को भी जलील कर रहे हैं। जो खबर आपके सामने आई है वो बहुत दिलचस्प खबर है दोस्तों। अरविंद केजरीवाल ने एक बयान दिया, इस पर गौर कीजिएगा। उनका बयान क्या था? सिंगापुर में आया कोरोना का नया रूप बच्चों के लिए बेहद खतरनाक बताया जा रहा है, भारत में तीसरी लहर के रूप में आ सकता है। केंद्र सरकार से मेरी अपील, पहली अपील, सिंगापुर के साथ हवाई सेवाएँ तत्काल प्रभाव से रद्द हों। बच्चों के लिए भी वैक्सीन के विकल्पों पर प्राथमिकता के आधार पर काम हो। अरविंद केजरीवाल कह रहे हैं कि भैया सिंगापुर से एक वायरस आ रहा है जो अपने आप में गलत है। ये सिंगापुर से वायरस नहीं आ रहा है, दरअसल ये जो वायरस है वो भारत से ही सिंगापुर गया था। यहां पर कई मेडिकल एक्सपर्ट्स का यह मानना है, मगर मुद्दा नहीं है वो। मुद्दा क्या है कि आम आदमी पार्टी अरविंद केजरीवाल के इस बयान को सही ठहराने के लिए सिंगापुर के शिक्षा मंत्री का यह बयान पेश कर रहे हैं। सुनिए वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि इसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि किस तरह से कोरोना का यह वायरस बच्चों पर असर डाल सकता है, यानी कि अरविंद केजरीवाल के बयान का कम से कम एक हिस्सा सही है। सुनिए।
And some of these mutations are much more virulent and they seem to attack the younger children. So this is an area of concern for All of us.
मगर मुद्दा क्या है दोस्तों, इसके बाद इसको लेकर सिंगापुर कड़ी आपत्ति जतलाता है। वो कहता है आपके स्क्रीन पर, इस बात में कोई भी सच्चाई नहीं है कि ये कोविड स्ट्रेन जो है वो सिंगापुर से आया है। फाइलोजेनिक टेस्टिंग से पता चला है कि B one six one seven four two variant is the prevalent strain in many COVID cases, including in children in recent weeks in Singapore. यानी कि सिंगापुर ने इसकी कड़ी आलोचना की, मगर भारत सरकार क्या करती है? भारत सरकार अपने ही मुख्यमंत्री को जलील कर रही है। यह देखिए विदेश मंत्रालय का बयान। Singapore government called in our High Commissioner today to convey strong objection to Delhi CM's tweet on Singapore variant. High Commissioner clarified that Delhi CM had no competence to pronounce on COVID variants or civil aviation policy. SJaishankar, जो कि नाम रोशन कर रहे हैं विदेश नीति का हर जगह, वो तो एक कदम और आगे जाते हैं। वो क्या कहते हैं? However, irresponsible comments from those who should know better can damage long-standing partnerships. So let me clarify, Delhi CM does not speak for India. Delhi के मुख्यमंत्री भारत के लिए बयान नहीं दे रहे हैं। मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ, अरविंद केजरीवाल का बयान पूरी तरह से सही नहीं है, मगर मैं आपसे कुछ और पूछना चाहता हूँ। पिछले सत्तर साल में आपने कभी ऐसी एक मिसाल देखी है कि विदेश मंत्रालय अपने ही देश के एक मुख्यमंत्री को एक दूसरे देश के सामने जलील कर रहा है, उसे टारगेट कर रहा है? बताइए दोस्तों, आपको अंदाजा नहीं है कि ये जो संदेश जा रहा है इस वक्त दुनिया भर में, भारत की नाक किस तरह से कट रही है। यह हमारी आंतरिक राजनीति है, अरविंद केजरीवाल अपनी राजनीति कर रहे हैं, तो ये तमाम राजनीति तो अंदर होगी ना, मगर इसे आप ढंग से कह सकते हैं। ये SJaishankar क्या कह रहे हैं, फिर से देखिए। However, irresponsible comments from those who should know better can damage long-standing partnerships. So let me clarify, Delhi CM does not speak for India. Delhi CM अगर भारत के लिए बयान नहीं देते तो आप बताइए ना, आपने कब भारत के लिए बयान दिया है? आप तो सिवाय मोदी सरकार या मोदी जी की चाटुकारिता करने के अलावा और तो आपने कोई काम नहीं किया SJaishankar जी। पिछले सत्तर सालों में ऐसा नहीं हुआ दोस्तों कि ये सरकार जो है अपनी इज्जत बचाने के लिए इस तरह से, वो एक अंग्रेजी में कहावत है ना, washing your dirty linen in public, यानी कि आप लोग मोहल्ले में पहुँच गए, सड़क पर पहुँच गए और वहाँ आप लड़ाई कर रहे हैं। अपने घर की लड़ाई हम अपने घर में लड़े हैं। अरविंद केजरीवाल ने सही कहा गलत कहा वो एक अलग मुद्दा है, मगर सिर्फ अपनी इज्जत बचाने के लिए, सिर्फ महामहिम की छवि को ऊँचा उठाने के लिए आप लोग ये काम कर रहे हैं।
अरे कहीं तो शर्म कीजिए। खैर, मगर बोल के लब आजाद हैं तेरे में इसी तरह से इस समाज के वंचितों का मुद्दा हम आपके सामने लाते रहेंगे। देखिए, मुद्दा यह नहीं है कि एक हजार सोलह सौ, मैं कहता हूं अगर तीन शिक्षक भी मरे हैं तो हमें उनकी आवाज उठानी चाहिए, क्योंकि ये शिक्षक हमारे देश का भविष्य तय करते हैं। ये शिक्षक मेरे और आपके बच्चों को पढ़ाते हैं, उनके साथ इंसाफ होना चाहिए। इसलिए आज मैं आपके सामने यह मुद्दा लेकर आया। AbhisarSharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।